हेलो दोस्तों, दोस्तों आज की इस वीडियो के अंत तक मैं आपको ऐसी पाँच हैरान करने वाली रहसमय वीडियो क्लिप्स दिखाने वाला हूँ, जिनके पीछे का सच किसी को नहीं पता, इसलिए इन रहसमय वीडियो क्लिप्स के बारे में जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर से देखें नमबर वन रूम 209 दोस्तो ये वीडियो क्लिप 2003 में यूटूब पर अपलोड हुई थी और ये एक होटल की वीडियो क्लिप है जहां एक रात एक कमरे से काफी आवाज आने की वज़े से सेक्योटी आफिसर को कमरा चेक करने के लिए भेजा गया था दोस्तो ऐसा बताया गया है कि इस कमरे के अगल बगल कमरों में ठहरे लोग काफी देर से ये सिकायत कर रहे थे कि उन्हें रूम नमबर 209 से बहुत तेज तेज चीखने की आवाज सुनाई दे रही है और दोस्तो सिकायत सुनने के बाद जब एक सेक्योर्टी आफिसर कमरा चेक करने जाही रहा था कि बीच में उसे पता चला कि इस कमरे में तो कोई ठहरा ही नहीं है और दोस्तो जैसे ही वो कमरे में घुसा ये धुधला सा साया कमरे से बाहर निकलते हुए दिखा और उसके निकलते ही आवाजे आनी बंद हो गई पर असल में दोस्तो ये साया किसका था आज तक ये किसी को नहीं पता नमबर टू दोस्तो ये एक ऐसी वीडियो क्लिप है जिसे आप कितना भी चाहें लेकिन इसके पीछे का सच नहीं बता सकते ये एक ऐसी वीडियो क्लिप है जो साल 2017 में यूटूब पर काफी वाइरल हुई थी और किसी के पास इस बात का सही जवाब नहीं था कि ये औरत पेड की इतनी उची डाली पर ऐसे कैसे खड़ी है दोस्तो वीडियो में ये साफ साफ दिख रहा है कि ये औरत अपना हाथ पीछे मोडे पेड पर बड़े अराम से खड़ी है बाकी कई लोगों की तरह आपको भी ये लग रहा होगा कि सायद ये किसी औरत का स्टैचू है जो पेड पर पहले से ही रखा हुआ था और ये सब एक प्लानिंग के तहत किया गया पर दोस्तो ऐसा नहीं है क्योंकि इस वीडियो क्लिप में यही औरत कुछ देर पहले इस पेड पर चड़ती हुई दिखाई दे रही है अब या तो ये औरत किसी आत्मा के वश में है या फिर ये एक बहुत अच्छी इस्टन्ट वोमेन है दोस्तो क्या आप पेड पर चड़ना जानते हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं दोस्तो जब से इंटरनेट पर यूटूब का दौर चला है तब से कई ऐसे खुज करता हो गए है जो भूतिया जगहों की सच्चाई पता करने वहां खुद जाते हैं और वहां की वीडियो रिकॉर्ड करके उसे अपने यूटूब चैनल पर डालते हैं दोस्तो इस वीडियो क्लिप में भी कुछ ऐसा ही हुआ है जहां दो भूतिया खुज करता एक भूतिया चर्च की सच्चाई पता लगाने आधी रात को उसमें दाखिल हुए थे अब उन्होंने ऐसे भूतिया जगह पर रात में ही जाने का फैसला क्यूं किया ये तो वो ही जाने पर दोस्तो जैसे ही दोनों खोचकरता चर्च के पूजा वाले कमरे में घुशने लगे, उन्हें कमरे के अंदर से तेज तेज से पियानों की आवाज सुनाई देने लगे, और जैसे ही वो कमरा खोल कर अंदर गए, उन्हें पियानों के ऊपर जुका हुआ एक साया दिखा, और बस उतना देख कर ही दोनों खोज करता उल्टे पैर दोड़ कर कमरे से भाग खड़े हुए। दोस्तो ये घटना न्यू मेक्सिको के एक परिवार की है, जो एक रात जब खाना खाते वक्त घर के बाहर लगे CCTV कैमरा की लाइफ फूटेज अपने LED टीवी पर देख रहे थे, तभी उन्हें स्क्रीन पर हैरान करने वाली ये डरावनी परचाई दिखाई दी। दोस्तो पहले तो देखने में ये एक लेफ्ट से राइट जाता हुआ एक आदमी लग रहा है, जो कि कुछ लोगों की माने तो उसी आदमी का ही रूह है, जो दो दिन पहले इस परिवार के पडोस में मरा था, पर चूकी वीडियो में उसकी तस्वीर काफी धुदली है, इसलिए पक्के तोर पर ये बताना मुस्किल है कि असल में इस वीडियो में है कौन। दोस्तो साल 2014 में जर्मनी के रहने वाले लार्स मिटैंक अपने कुछ दोस्तों के साथ बुलगारिया घूमने गए थे, वहां तकरीबन एक हफ़ते रहने के बाद लार्स की बुलगारिया के कुछ लोकल से जगड़ा हो गया, जिसमें लार्स का कान बुरी तरह से जखमी हो गया, और इसलिए दोस्तों लार्स ने अपने घर वापसी के टिकट कैंसल कर दी, जो आगे चल कर उसकी जिन्दगी का सबसे गलत फैसला साबित हुआ, क्यूंकि लार्स कभी घर पहुँचा ही नहीं, और दोस्तों आखरी बार लार्स को एरपोर्ट के इस सीसी टीवी कैमरे में देखा गया था, एरपोर्ट के आफिसर्स ने बताया था कि जब लार्स एरपोर्ट पर पहुँचा तो वो बिलकुल नॉर्मल था, पर जैसे ही वो एरपोर्ट डॉक्टर के क्लीनिक में घुसा, वो बड़ी अजीब तरह से बरताव करने लगा, और फिर चिलाते हुए कमरे से बाहर निकला, और अपना सारा समान पीछे छोड़, वो दोड़ता ही चला गया, दोस्तो भागते भागते वो कहां चला गया, आज तक इस बात की किसी को भी कोई ख़बर नहीं है, और उसके बाद से ही किसी ने भी लार्स को दुबारा नहीं देखा, तो दोस्तो इन सभी रहस्यमई वीडियो क्लिप्स में से, आपको कौन सी क्लिप्स सबसे ज़्यादा रहस्यमई लगी, हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, और अगर आपको ये वीडियो जरा से भी पसंद आई हो, तो इस वीडियो को अपने दोस्तों साथ जरू से शेयर करें, और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रस कर दे, वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद,